हालो डियर स्टुडेंट वैलकम टू एसी प्लस पावर्ड बाइडवांस एंजिरिंग क्लासेश दोस्तों मैं ओनिल पाड़िदार अपका स्वागत करता हूं पॉलिटी के फेसेंगे MCQ सभा लगा रहे हैं और लगातार उनके अंदर गातें उनको चर्चा ख रहे हैं और लुडियर भी आपने देखक लिए वाले हैं प्रधान मंत्री और मंत्री परिषट के आर्टिकल 74 है वहाँ प्रधान मंत्री का आर्टिकल 75 है यह हमने पढ़ा था इनके बारे सारी चीज कर चुके थे लेक्चर अच्छे से देखिएगा आये कोशन की शुरुवात करते हैं पहला कोशन आपके सामने है वीच अब फॉलविंग स्टेटमेंट्स इस करेक्ट अबाउट दी प्राइम मिनिस्टर अफ इंडिया भारत के प्रधान मंत्री के बारे में निम्ल लिखित में से कौन सा कथन सही है वीच अब फॉलविंग स्टेटमेंट इस करेक्ट फॉर दी प्राइम मिनिस्टर अफ इंडिया यानि आपको अभी option मिलने वाले इससे क्या समय के प्राइम मंतर के प्रिशव्य के प्रमुक होते हैं क्या तो बिल्कुल भी नहीं और नाम मातर नहीं होते हैं तो यह ज्ञाइब पहलावला तो व्रॉंग हो गया क्या यह संसद के प्रति उत्तरदाई नहीं होते हैं ? तो यह भी गलित है वह अपने किसी भी मंत्री को हटा सकते हैं बात अलग यह कि राश्पती उन्हें उन्हें लेकिन राश्पती को हटाने के लिए रिकमेंडेशन भीजता है प्राइम मिनिस्टर खुद बेजते हैं इसका मतलब है कि कि he can dismiss any office minister वो किसी भी मंत्री को क्या कर सकते हैं डिस्मिस कर सकते हैं साने की नहीं कर सकते हैं तो गलत है यहीं लास्ट तो तीन गलत है लेकिन पढ़ लेते क्या है प्राइम मिनिस्टर इस दी रियल हेड अब दी काउंचल अब मिनिस्टर राश्पदी प्रदान मंत्री जो है तो राइट अंसर आपके सामने के इसदी राइट आंशर ठीक है तो पुर करता है अल्क सेय्टिण आफ इंडिया लेज डाउन डूटी आफ आर्थी का 78 क्या बात करता है कि भारत के सविधान में कि अनुचेद 78 के तहट करतव्यों को पूरा करता है 78 में क्या लिखा हुआ है क्या इसका option number a speaker of लोक सभा ये सही है क्या option number b chairman of राज्य सभा क्या ये सही है option number c controller auditor general of india और option number d prime minister क्या आर्टिकल 78 में किसके करतव्यों के बारे में लिखा गया है क्या लिखा गया है जरा ये सुन ले आप आर्टिकल 78 बात करता है कि जो भी decision प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत अपनी मीटिंगों के दुरान जो भी लोग मीटिंग करते हैं उस मीटिंग के दुरान प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत के लोग जो decision लेते हैं प्रधान मंत्री की duty है कि दिसीजन के बारे में राश्ट्पति को इंफॉर्म करें प्रधान मंत्री की बीच का राश्पति को सुचना देनी ही होगी प्रधान मंत्री जरूर सुचना देगा उनको और यह सुचित करने के लिए उनका करता बीच जोड़ा गया है इसने आटीकल क्या है राइट अंशर क्या है कि अपिनेट के इंदरगत क्या शामिल होता था तो क्या राज्य मंतर को केस्तर के मंतर को मिला के बोला जाता lightning सवत्तंद्र प्रभार वाले राज्य मंतरी और राज्य के मन्तर्स您 को को मिला के कहा जाता है तो आपने counselor minister जरूर पढ़ा होगा आपको प्रयाद रखना चाहिए आर्टिकल नंबर 74 में के बार में दिया गया है कि मंत्री परिशत किस-किस से मिलकर बना होता है कैबिनेट किस-किस से मिलकर बना होता है तो कैबिनेट के अंदर गत होता है प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट के अंदर कौन-कौन होता है एक तो होता है पी-म सहाब होते हैं दूसरे होते हैं क्याबिनेट मिनिस्टर होते हैं क्याबिनेट मिनिस्टर होते हैं क्याबिनेट मिनि मिनिस्टर में दो तरीके के स्टेंड मिनिस्टर होते हैं इंडि इंडिपैंडेंडेंट चार्ज इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें करा आपको वह राइट आंसर होगा मैं आपको बता दू किसमें कौन-कौन होते हैं इसमें होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर बिल्कुल के मिनिस्टर होंगे कैबिनेट मिनिस्टर के साथ साथ मिनिस्टर अव स्टेट भी होंगे और मिनिस्टर अवस्टेट इंडिपेंडन्ट चार्ज भी होंगे तो सारे इसके राइट अंसर है यह वाला चोथा नंबर का ध्यान रखेएगा कैबिनेट मतलब यह होता है आपसे पूछा जाए कि कैबिनेट शब्द का उल्ले कौन से आर्टिकल में है तो यह आर्टिकल कौन सा बता था इसके बारे में आर्टिकल नंबर 352 कैबिनेट के बारे में बोलता है और मैं बता था कि आर्टिकल नंबर 74 जो है यह बोलता है काउंसिल आप मिनिस्टर के बारे में मंत्री परिशत के बारे में आ परिशत के अध्यक्ष कोन होते हैं हुई इस दी प्रेसिडेंट आफ काउंसिल आफ साइंटिफिक एंडस्टियल रिसर्च तो एक बाद यह पूछना चाहता है कि विज्ञानिक अनुसंदा परिशत बहुत को बनाया जाता है उसके हेड कोन होते तो ध्यान रखिए कि कुछले उसका होता है जो हमेश्या देश का प्रधान मंत्री होता है तो राइट आँज्ञेव प्रेजींट नहीं वह सकता यूलिट प्राइम-टे मिनिश्टर ओफ इंडिया तो भारत के जो प्रधान डेपूटी प्राइम मिनिस्टर इड्री कि आपने इसका नाम सुना उप प्रणान मंथरी के साथ अब कबार उप अब प्राइम मंतरी बनाये जाते हैं जैसे मुक्ही生 के साथ मुक्ही Moore गार कि किसी पोस्ट नहीं यह कोई constitutional पोस्ट नहीं सविधान में प्रदान मंतर बनाया गया है तो इसे वेक्टिक प्रदान मंतर बनाया जाता है तो पूछ लाए कि वह किस तरह का पोस्ट है क्रेटेडड अंदर जो ओरिजनल कोंसेट्यूशन का यह अंडर ओरिजनल कोंसेशन बनाया गया होता को जंड आया गत्तरक्रों इसके वी इस होते एं आक आधिरीक्त ऑसामेधान भुपास हे या इक्सार में ग्लौत बोलते है जाए aller sì यह एक कि अतिरिक्ट सविधनिक पद गेरस विधनिक पद है यह वोस्क्रिएट बाइफ 44 अमेंडमेंट वॉस्क्रिएट इटी सीट गाया गया सुझा नर्य तो किशी अमेंड्मेंडबेंट्स इसको बनाया गया सिद्धी सी बात है यह एक extra constitutional post है सविधान के बाहर की post है इसलिए इसका जो answer होगा वो क्या होगा extra constitutional post इसको मैं post कर देता हूँ ताकि आपको सीधा से याद रहे extra constitutional post है यह क्या है पद है is an extra constitutional post यह ध्यान रखिएगा यही इसका right answer है option number B ठीक है next question क्यों चलते है next question है वाट इसदम minimum age requirement to become the prime minister of India भारत का प्रदान मंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी उम्र होना चाहिए कितनी होना चाहिए क्या 21 साल होना चाहिए क्या 25 साल होना चाहिए क्या 30 साल होना चाहिए क्या 35 साल होना चाहिए क्या 21 साल सरपंच के लिए है उसके लिए नहीं है 21 साल किसके लिए सरपंच बनने के लिए पंचायत के चुनाव के लिए है और तो यह इए भी ध्यान के लिए बात dal 25 साल मले बनने के लिए है member of parliament बनने के लिए 30 यह बार चुकर हो yen हे पिए पेटिल साल राष्पति बनने के लिए का चाहिए अको पुझा मंत्री बनने के लिए यह तो क्थान मंत्री बनने के लिए तो लिखा तो नहीं है लेकिन जो भी प्रधारमंत्री बनेका उसे मेंबर पारलेमेनट जरूर蒙 better चाहिए चाहे वह राज 접告intage चाहे लूक सबновität से हो तो फिर भी कितनी होना चाहिए कम से कब कितनी होना चाहिए जो प्रदान मंत्री बनेगा वो लोकसभा या राजसभा का member होना चाहिए यह compulsion है अगर वो लोकसभा के member है तो 25 साल minimum age राजसवा member है तो 30 साल minimum age लेकिन क्या पूछ रहा है कि new time का यू कौन सी है तो 30 कम है कि 25 आप 25 कम है तो 25 जो है वो कम इस वह art answer क्या जाएगा पत्चीस इस दी राइट आंसर ठीकर पत्चीस की नेक्स बात करें अगर क्वेशन की तो इस क्लेक्टिवली रिस्पॉंसिबल तू विच अफ़ फॉलविंग मंत्री परिशत निम्नलमेग से किसके प्रती सामोहिक रूप से उत्तरदाई होते हैं अगर कॉश्चन पूछा आता है व्यक्तिगत तोर पर इंडिविजुली इंडिवर्जुल किसकी तरफ किसकी तरफ रिस्पॉंसिबल होता है तो आंसर आता है अगर प्र्राश्च्पति चाहे तो किसी मंत्रे को आटा सकते सिंगल मंत्री को प्रधा मंत्र के बोलड लेकिन सभी मंत्री एकसाथ अठाना हो तो लोगसभा से अठा सकते हैं तो यह जिम्मदार किसके परती होंगे लोगसभा की परती सभी मंत्री लोगसभा के परती collectively responsible होते हैं कुछ लोग इसे संसद कहे देते हैं संसद नहीं कि वह लोगसभा लिखा है माँ पर लोगसभा की प्रदी जिम्मदार होते हैं next the least number of member who can who who can able the who can table the no confidence motion against the council of minister in लोगसभा लोगसभा में council of minister मतलब मंत्री परिशत को हटाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव पेश करने वाले सदस्यों कि कम से कम संख्या कितनी होती है how many members लिखा ना the least number of member who can table table बतला रखना the no confidence motion against the council of minister in the लोगसभा लोगसभा में सरकार को हटाने के लिए एक बिल लाया जाता है मैंने बताया था no confidence motion अव इश्वास प्रस्ताव लाया जाता है आप जानते इस बात को लेक्षर में पढ़ा था हमने कितने लोग साइन करेंगे तब वो आएगा तो क्या 20 लोगों के साइन चे आ जाएगा 20 30 40 कितना राइट अंसर तो मैं आपको बता दू कि लिखा हुआ है क्लियर लिखा हुआ है कि यदि सरकार के अलावा सरकार के अपोज़ अपोज़ अपोज़िशन वाली सरकार लाती है तो विपक्षी दल के यदि 50 लोग साइन करके स्पीकर के पास पहुचा दे तो वो नो कॉन्फिदेंस मोशन के लिए अनुमती ले सकते हैं के वाल अनुमती मिलेगी उसके बाद फिर वोटिंग होगी तो पचास लोगों के कम से कम साइन चाहिए तो राइट अंसर क्या हो गया 50 इस दी राइट अंसर नेक्स कोशन है इन में से कौन सा मोशन जो है वो काउंसिल अब मिनिस्टर मू लाता है मंत्री परिशत निम लेकिस में किस प्रस्ताव को पेश कर सकती हैं किसको पेश मंत्री परिशत करती क्या नो कॉन्फिदेंस मोशन मंत्री परिशत लाती है तो नो कॉन्फिदेंस मोशन मंत्री परिशत नहीं लाएगी क्यों क्योंकि यह तो अपोजिशन वाले मंत्री परिशत के खिलाब लाते हैं नो कॉन्फिदेंस मोशन तो मंत्री परिशत के खिलाब उसके अपोजिशन वाल लाज सकते हैं ये इस थगन प्रस्ताव ये एडजर्मेंड मोशन जो होता है एड़्मेंड तो रभी तरफ नपर सबस्क्राइब पर नहीं के लिए रॉता है तो इसमें नहीं है कि खाली पर ला सकते हैं तो फिक ला सकते हैं confidence motion बतलब विश्वास मत ऋजवाब जब सरकार को घ्टाने के लिए अपtschaft़ के लिए क्या किया सरकार की वैसरा ना था तो आप होजिशन के खिलाप क्या ला रहे थे No Confidence Motion ला रहा थे तो आप अपह रिच्वासोन के इस confidence को esquival l कॉफिदेंस का जवाब देने के लिए सरकार वैंधा सबब बढ़त State कि आद टिन नो नॉमिनेटेड बाइप नामित होते Digital City सरकार में बहुंत सारी पहुंत साथ करते ही कि वह नौमिनेट करेंगी यह प्राइन मंतरी नोमेंने किया राइक ऐसका इसका इसका राइट आशने होता है राखता किया यह पार्टिक लोग जसको चाहिए उसको तो प्राइम इसनरे अधर होना चाहिए तो यह लगता है पॉइंटेट बाई प्रेजिदेंट राश्पती जी उन्हें नियुक्त करते तो राइट अंसर हो गया आपका इस तरह से आपके प्रधान